देखो दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे जिम्बाब्वे वर्सेस यूनाइटेड स्टेट्स यानी Z I M versus U S A के बीच होने वाले आईसीसी वर्ल्ड कप क्वालिफायर के मैच नंबर सत्रह की ड्रीम इलेवन टीम और ड्रीम इलेवन प्रेडिक्शन के बारे में। और देखो दोस्तों, ये वाला मैच खेला जाएगा हरारे स्पोर्ट्स क्लब में छब्बीस जून को दोपहर को बारह बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा। सबसे पहली बात, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि हम यहाँ पे इन दोनों टीमों के हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखेंगे जिसकी मदद से आप अच्छे खासी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम बना सकते हो। वहीं देखो दोस्तों, अभी तक आपने भी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक वाला बटन दबा दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ ऐसा लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके टेलीग्राम चैनल याद से ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि टॉस होने के बाद जो भी सारी अपडेट आएगी ना वो आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड की जाएगी। टेलीग्राम बिल्कुल फ्री है। और हाँ यार, लाइक नहीं किया तो लाइक वाला बटन दबा दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बिल्कुल फ्री है। अब देखो दोस्तों, वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हैं, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, डायरेक्ट मुद्दे की बात कर लेते हैं। देखो दोस्तों, इस साल आईसीसी वर्ल्ड कप क्वालिफायर के अंदर जिम्बाब्वे की टीम ने तीन मैच खेले हैं और तीनों के तीनों मैच जीते। पहला मैच जिम्बाब्वे ने खेला था नेपाल के खिलाफ, जिम्बाब्वे आठ विकेट से जीत गया। उस मैच में जिम्बाब्वे की तरफ से क्रैग इरवाइन जो कि इनके कप्तान है, उन्होंने एक सौ इक्कीस रन बनाए। सीन विलियमसन ने एक सौ दो रन बनाए, रिचर्ड इंगारवा को चार विकेट मिले और टंडाई चटारा को एक विकेट मिला। वहीं देखो दोस्तों, दूसरा मैच खेला था जिम्बाब्वे ने नीदरलैंड के खिलाफ, वो मैच जिम्बाब्वे की टीम छह विकेट से जीत गई थी। उस मैच में जिम्बाब्वे की तरफ से एक बार फिर से क्रैग इरवाइन ने पचास रन, सीन विलियमसन ने इक्यानवे रन, रिचर्ड इंगारवा ने को दो विकेट और सिकंदर रजा ने चार विकेट लिए और एक सौ दो रन बनाए। और तीसरा मैच जिम्बाब्वे ने खेला था वेस्टइंडीज के खिलाफ, वो मैच जिम्बाब्वे की टीम पैंतीस रन से जीत गई थी और उस मैच में जिम्बाब्वे की तरफ से एक बार फिर से क्रैग इरवाइन ने सैंतालीस रन, सीन विलियमसन ने तेईस रन, रिचर्ड इंगारवा को दो विकेट, सिकंदर रजा ने अड़सठ रन बनाए, दो विकेट लिए, टंडाई चटारा को तीन विकेट और ब्लेसिंग मुजरबानी को दो विकेट मिले थे। अगर यहाँ पे आप देखोगे तो जिम्बाब्वे की टीम थोड़ी स्ट्रॉन्ग टीम है और जिम्बाब्वे की तरफ से क्रैग इरवाइन, सीन विलियमसन, उसके बाद Richard Ngarava, Tendai Chatara, Sikandar Raza, Blessing Muzarabani जैसे प्लेयर हर एक मैच में आपको बार बार नाम रिपीट होते हुए दिख रहे हैं, यानी सेफ ऑप्शन है ये पांच छह प्लेयर। हालांकि जिम्बाब्वे की तरफ से एक दो प्लेयर ग्रैंड लीग के डिफरेंशियल रह सकते हैं, उनके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। अभी के लिए आप इतना जान लो कि जिम्बाब्वे की टीम थोड़ी सी तो स्ट्रॉन्ग टीम है एज कंपेयर टू यूएसए। अब देखो दोस्तों, अगर हम बात करें यूएसए यानी यूनाइटेड स्टेट्स की तरफ से, देखो दोस्तों यूनाइटेड स्टेट्स ने भी अब तक तीन मैच खेले इस साल आईसीसी वर्ल्ड कप क्वालिफायर के अंदर और तीनों मैच हारे हैं, जिसमें एक मैच खेला गया था वेस्ट इंडीज और यूएसए के बीच, वो मैच वेस्ट इंडीज की टीम उनतालीस रनों से जीत गई थी। उस मैच में यूएसए की तरफ से अगर हम बात करें तो सौरभ नेत्रावालकर ने तीन विकेट लिए थे, right arm fast medium pacer है। काइल फिलिप्स ने तीन विकेट लिए थे और स्टीवन टेलर ने तीन विकेट लिए थे।
अब देखो दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे कि यूएसए के ज्यादा बॉलर चमके थे क्योंकि तीन बॉलरों ने तीन तीन विकेट लिए थे। इसका मेन रीजन एक सिंपल सा था कि इस मैच के अंदर यूएसए की टीम ने पहले बॉलिंग की थी। हालांकि काइल फिलिप अब शायद नहीं खेलेंगे क्योंकि लास्ट के दो मैच नहीं खेले हैं। बाकी स्टीवन टेलर इनके ओपनर है और सौरभ नेत्रावालकर इनके मेन बॉलर है। बाकी देखो दोस्तों दो मैच और खेले यूएसए ने अब तक, जिसमें एक मैच नेपाल से साथ खेला था, छह विकेट से नेपाल ने मैच जीत लिया। उस मैच में यूएसए की तरफ से सुशांत मोदानी को ने बयालीस रन बनाए। सयान जहांगीर जो कि इनके विकेट कीपर बैट्समैन है, मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करने आते हैं, सौ रन बनाए। नोतुस केनिंगजे ने एक विकेट लिया था। वहीं देखो दोस्तों एक मैच नीदरलैंड के खिलाफ खेला था यूएसए ने, नीदरलैंड की टीम पांच विकेट से जीत गई थी। उस मैच में यूएसए की तरफ से एक बार फिर से सयान जहांगीर ने इकहत्तर रन बनाए, नोतुस केनिंगजे को एक विकेट मिला और जसदीप सिंह को दो विकेट मिले। अगर आप इन तीनों मैचों को देखोगे ना तो दो नाम तो कॉमन है, एक तो है सयान जहांगीर और दूसरा है नोतुस केनिंगजे जो सेफ निकल के आ रहे हैं। उसके बाद अगर यूएसए की टीम पहले बॉलिंग करती है उस केस के अंदर हमें यूएसए के कुछ बॉलरों पे फोकस करना पड़ेगा, और अगर यूएसए की टीम पहले बैटिंग करती है तो उस केस के अंदर हमें जिम्बाब्वे के सारे बॉलरों को ट्राई करना पड़ सकता है टीम के अंदर, वो हम आगे डिस्कस कर लेंगे। अब देखो दोस्तों हम बात कर लेते हैं जिम्बाब्वे की क्या प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों जिम्बाब्वे की तरफ से अगर हम बात करें तो जोएल लोड गम्बाई और क्रैग इरवाइन हाई चांस है ओपनिंग करने आएंगे। उसके बाद तीन नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं वेस्ले मधवीरे। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो Sean Williams, Sikandar Raza, Ryan Burl और क्लेविन मकांडे इनकी तरफ से आपको मिडिल ऑर्डर की कमान संभालते हुए दिखेंगे। और बॉलिंग की बात करें तो Blessing Muzarabani, Tendai Chatara, Richard Ngarava, Wellington Masakadza, चार बॉलर ये, पांचवा बॉलर सिकंदर रजा, छठा बॉलर इनके पास है सीन विलियम्स और सातवें बॉलर की अगर हम बात करें तो रियान बुल कभी कभार बॉलिंग कर लेते हैं या फिर वेस्ले मधवीरे भी कभी कभार बॉलिंग कर लेते हैं। अब देखो दोस्तों मैं आपको इनका थोड़ा सा बॉलिंग सिनेरियो दिखा देता हूं लास्ट मैच का। लास्ट मैच में वेलिंगटन मसाकज़दा ने सात ओवर की बॉलिंग की थी, ब्लेसिंग मुजरबानी ने सात ओवर की बॉलिंग की थी, टेंडई चटारा ने नौ पॉइंट चार ओवर की बॉलिंग की थी, उसके बाद रिचर्ड इंगारवा ने छह ओवर की बॉलिंग की थी और सिकंदर रजा ने आठ ओवर की बॉलिंग की थी। यानी ये जो पांच बॉलर है ये इनकी तरफ से मेनली बॉलिंग करते हैं। बाकी जो बचे ओवर है ना वो सीन विलियम्स, वेस्ले मदवीरे या, या रियान बुल डाल सकते हैं। हमें यहाँ पे मेनली इन्हीं बॉलर पे फोकस करना क्योंकि हम एक सेफ सी टीम बनाएंगे। बैटिंग की बात करें देखो दोस्तों क्रैग इरवाइन, सीन विलियम्स और सिकंदर रजा तीनों कमाल की फॉर्म में चल रहे हैं। हालांकि जी एल के अंदर जोएल लोड गम्बाई जो प्लेयर है, हालांकि मेरे को इसका नाम ढंग से नहीं लेना आ रहा, मैं आपको माफी चाहूंगा, लेकिन जोएल लोड गम्बाई आपको विकेट कीपर में देखने को मिलेगा, जी एल में मौका दे सकते हो, ओपनिंग करने आएगा। बाकी देखो दोस्तों यही हाई चांस इनकी तरफ से प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकती है। अब देखो दोस्तों अगर हम यूएसए की तरफ से बात करें तो यूएसए की तरफ से Steven Taylor, Sushant Mudani opener, तीन, उसके बाद तीन नंबर पे साई तेजा मुकामला, उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो एरोन जोन्स, गजानंद सिंह, श्यान जहांगीर और निसरंग पटेल तक मिडिल ऑर्डर कमान है। बॉलिंग की बात करें तो सौरभ नेत्रावालकर, अली खान, जसदीप सिंह, नोतुस कैनिंगजे। उसके बाद अगर हम बात करें तो इनकी तरफ से निसरंग पटेल कुछ और की बॉलिंग कर सकते हैं। मैं आपको इनका लास्ट मैच का बॉलिंग सिनेरियो दिखा देता हूं। सौरभ नेत्रावालकर ने पूरे दस ओवर की बॉलिंग की थी। उसके बाद जसदीप सिंह ने आठ ओवर की बॉलिंग की थी। नोतुस कैनिंगजे ने दस ओवर की बॉलिंग की थी। निसरंग पटेल ने आठ पॉइंट दो ओवर की बॉलिंग की थी और कुछ ओवर की बॉलिंग स्टेवन टेलर ने की थी और कुछ ओवर की बॉलिंग अली खान ने की थी। ये इनकी तरफ से थोड़ा बहुत बॉलिंग सिनेरियो में देखने को मिल रहा है। अब देखो दोस्तों, अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे ना, फिर यहाँ पे आप ज्यादा फोकस रख सकते हो बॉलिंग के ऊपर, क्योंकि उस केस के अंदर जिम्बाब्वे की टीम पहले बैटिंग करेगी और पचास ओवर का मैच होगा तो जिम्बाब्वे के विकेट तो गिरेंगे। तो ऐसे में स्टीवन टेलर डिफरेंशियल है जी एल का, ऐसे में हो सकता है आपके लिए जसदीप सिंह डिफरेंशियल निकल के आ जाए, नोतुस कैनिंगजे डिफरेंशियल निकल के आ जाए, ये चीजें आप देख सकते हो। बाकी हाई चांस है इनकी भी यही प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकती है। अब देखो दोस्तों, हम हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देख लेते हैं। सबसे पहले हम विकेट कीपर वाले सेक्शन से स्टार्ट करते हैं। हमारे पास जिम्बाब्वे की तरफ से क्लाइव मडांडे, जिनका रिसेंट रिकॉर्ड कोई खास है नहीं, मात्र एक मैच में पांच रन है। उसके बाद जोलोड गम्बाई है जो कि ओपनिंग करते जिम्बाब्वे की तरफ से, छब्बीस चालीस पैंतालीस है लास्ट के तीन चार मैचों के अंदर। हालांकि जी एल के अंदर रिस्क लिया जा सकता है क्योंकि ओपनिंग करने आएगा। वहीं यू एस ए की तरफ से शान जहांगीर, देखो दोस्तों छह सात नंबर बैटिंग करने आएगा, इकहत्तर सौ उनतालीस कमाल की फॉर्म में चल रहे प्लेयर। उसके बाद मोनक पटेल है, अभी तक ज्यादा खेलने का मौका नहीं मिला है। उसके बाद बैटिंग की बात करें तो हमारे पास जिम्बाब्वे की तरफ से वैसले मदवीरे तीन नंबर बैटिंग करने आ सकता है, दो दस और बत्तीस रन है, विकेट नहीं मिला है, दो तीन ओवर की बॉलिंग कर सकता है, off break bowling, right hand batsman है। क्रैग इरवाइन की बात करें, देखो दोस्तों लेफ्टी बैट्समैन है, सैंतालीस पचास एक सौ इक्कीस कमाल की फॉर्म में चल रहा है। इनोसेंट काइया को खेलने का मौका नहीं मिला जिम्बाब्वे की तरफ से। उसके बाद टी मुरुमानी को भी खेलने का मौका नहीं मिला जिम्बाब्वे की तरफ से। उसके बाद अगर हम बात करें यू एस ए की तरफ से स्टीवन टेलर है, left hand batsman, off break bowler, दस रन जीरो विकेट, चार रन एक विकेट, अठारह रन तीन विकेट, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है, ओपनिंग करने आएगा यू एस ए की तरफ से। उसके बाद यू एस ए की तरफ से साई तेजा मुकामला, देखो दोस्तों इस प्लेयर की बात करें तो रिसेंट रिकॉर्ड कोई खास है नहीं, दस रन जीरो रन एक रन। सुशांत मोदानी की बात करें, ओपनिंग करने आता है यू एस ए की तरफ से, जीरो बयालीस चौदह। उसके बाद देखो दोस्तों यू एस ए की तरफ से Gajanand Singh left hand batsman है, तैंतीस छब्बीस एक सौ एक रन। देखो दोस्तों गजानंद सिंह ने एक मैच में एक सौ एक रन बनाए हुए हैं, तो थोड़ा सा क्रूशियल रह सकता है। वो मैच शायद वेस्ट इंडीज के खिलाफ खेला गया था, उस मैच में रन बनाए थे, तो जी एल का एक डिफरेंशियल प्लेयर निकल के आ सकता है गजानंद सिंह। उसके बाद ऑलराउंडर के बारे में बात करें तो हमारे पास जिम्बाब्वे की तरफ से सिकंदर रजा, अड़सठ रन दो विकेट, एक सौ दो रन चार विकेट, लास्ट के दोनों के दोनों मैचों में कमाल का परफॉर्मेंस है, कैप्टनसी का भी एक अच्छा दावेदार।
उसके बाद Sean Williams left handed batsman, left arm orthodox spinner, तेईस रन जीरो विकेट, इक्यानवे रन जीरो विकेट, एक सौ दो रन जीरो विकेट, ये प्लेयर भी काफी अच्छी फॉर्म में चल रहा है। उसके बाद रियान बुल की बात करें, left handed batsman, right arm leg break bowling कर लेता है, पचास रन जीरो विकेट, सोलह रन जीरो विकेट। हालांकि देखो दोस्तों विकेट नहीं मिला लेकिन बैटिंग भी बहुत नीचे करने आता है। उसके बाद यूएसए की तरफ से Aaron Jones, right handed batsman, right arm leg break bowler है, इनका कप्तान भी है एरोन जोन्स, आठ रन दो रन तेईस रन, विकेट नहीं मिला है। उसके बाद Nisarg Patel, right hand batsman, left arm orthodox bowler है, एक रन जीरो विकेट, आठ रन जीरो विकेट, और उससे पहले वाला एक मैच शायद खेला नहीं था। देखो दोस्तों ये प्लेयर है ना, ये प्लेयर अपनी बॉलिंग ऑलमोस्ट पूरी करता सात से आठ ओवर की, हालांकि फॉर्म थोड़ी खराब है, डिफरेंशियल रह सकता है। बाकी सिकंदर रजा, सीन विलियम्स का रिकॉर्ड काफी कमाल का देखने को मिल रहा है। उसके बाद अगर हम बॉलिंग की बात करें तो Blessing Muzarabani, right arm fast medium pacer, last के तीन मैचों में दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, कमाल की फॉर्म में चल रहा है। Richard Ngarava, left arm fast medium pacer, दो विकेट, दो विकेट, चार विकेट, इसकी फॉर्म भी अच्छी है। Tendai Chatara, right arm fast medium pacer, तीन विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, इसकी फॉर्म भी ठीक ठाक है। उसके बाद हमारे पास है ब्राड इवन और ल्यूक जोंगवे, हालांकि इनमें से किसी को खेलने को मौका नहीं मिलेगा। हालांकि देखो दोस्तों एक प्लेयर और भी है वेलिंगटन मसाकज़दा, वो player left arm orthodox spinner है, वो जीएल के अंदर अच्छा ऑप्शन रह सकता है क्योंकि उसके ऊपर कोई ध्यान नहीं दे रहा जिम्बाब्वे की तरफ से। वहीं अगर यूएसए की तरफ से बात करें तो Saurabh Netravalkar, right arm fast medium pacer, last के तीनों मैच में विकेट निकाले, एक विकेट, एक विकेट, तीन wicket. Ali Khan, right arm fast medium pacer, last के दो मैच खेले, दोनों मैच में विकेट निकाले हैं। Jasdeep Singh right arm fast medium pacer है। उसके बाद अगर हम बात करें इनकी तरफ से तो देखो दोस्तों नोतुस कैनिंगजे है, राइट लास्ट के तीनों मैच में विकेट निकाले, ये कुछ प्लेयर देखने को मिल रहे हैं। देखो यार मैंने यहाँ पे ज्यादा कंसंट्रेशन नहीं किया है, ज्यादा डिटेल में नहीं गया हूँ। बाकी Blessing Muzarabani, Richard Ngarava, Tendai Chatara, Saurabh Netravalkar. उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो नोतुस कैनिंगजे, इसका रिकॉर्ड ठीक है। जीएल के अंदर जसदीप सिंह या अली खान को मौका दिया जा सकता है अगर खासकर यहाँ पे यूएसए की टीम पहले बॉलिंग करे। अब देखो दोस्तों हम डायरेक्ट मुद्दे की बात करते हो, टीम बना लेते हैं। देखो दोस्तों विकेट कीपर सेक्शन से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बेस्ट प्लेयर चूज कर लेते हैं जिनका रिसेंट फॉर्म अच्छा है। सबसे पहले विकेट कीपर में शान जहांगीर लास्ट के तीनों मैचों में ड्रीम में टीम में था तो रिकॉर्ड अच्छा है। उसके बाद बैटिंग में बात करें तो स्टीवन टेलर और Craig Ervine, Craig Ervine batting करेगा और स्टीवन टेलर है यूएसए की तरफ से ओपनिंग करने भी आएगा और साथ ही साथ स्टीवन टेलर बॉलिंग भी कर सकता है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे ऑलराउंडर में तो सिकंदर रजा ऑब्वियस चॉइस है और सीन विलियम्स भी एक ऑब्वियस चॉइस है। इन दोनों प्लेयरों का भी रिसेंट रिकॉर्ड काफी अच्छा है। और बॉलिंग की अगर हम बात करें तो हमारे पास यहाँ पे ब्लेसिंग मुजरबानी है, रिचर्ड इंगारवा है। उसके बाद अगर हम बात करें तो टेंडाई चटारा है। उसके बाद देखो दोस्तों अगर यहाँ पे जिम्बाब्वे की टीम पहले बॉलिंग करेगी तो मैं वेलिंगटन मसाकज़दा को भी लूंगा और साथ ही देखो दोस्तों यहाँ पे मैं एक बॉलर लेने वाला हूं किसका, यूएसए का, जो, जो कि सौरभ नेत्रावालकर रह सकता है।
उसके बाद एक प्लेयर हमें और चूज करना है। देखो दोस्तों एक प्लेयर आप चूज कर सकते हो जोयलोड गुम्बाई, ये प्लेयर थोड़ा ओपनिंग करने आएगा तो वैसे आप यहाँ पे रिस्की तौर पे चूज कर सकते हो। अगर आप इसको चूज ना करो तो उस केस के अंदर आप मौका दे सकते हो एन पटेल को। ये प्लेयर अपने पूरे ओवर की बॉलिंग करता है, लास्ट मैच में भी आठ ओवर की बॉलिंग की थी, डिफरेंशियल रह सकता है। और अगर यहाँ पे जिम्बाब्वे की टीम पहले बैटिंग करे तो रियान बुल को मौका दे सकते हो, ये आपकी चॉइस रहेगी। अभी के लिए देखो दोस्तों मैंने एन पटेल को मौका दिया है, लेकिन मैं जोयलोड गम्बाई को भी मौका दे सकता हूँ। कैप्टनसी की बात करें, देखो दोस्तों सिंपल सी चीज है, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल है नहीं। कैप्टन सिकंदर रजा और वाइस कैप्टनसी की अगर हम बात करें तो सीन विलियमसन। हालांकि वाइस कैप्टनसी क्रैग इरवाइन को दे सकते हो या फिर यहाँ पे आप जिम्बाब्वे के किसी बॉलर को भी दे सकते हो। बाकी देखो दोस्तों एक बात और बता दूं आपको, अगर आप ग्रैंड लीग के अंदर रिस्क लेके ज्यादा टीमें बना रहे हो ना, और अगर बाई चांस यहाँ पे यूएसए की टीम पहले बॉलिंग करे ना, तो आप एक काम और भी कर सकते हो कि आप यूएसए के दो तीन बॉलर ले सकते हो। जैसे नोतू स्कैनिंग जी है, बयालीस परसेंट सिलेक्शन है, तीनों मैचों के अंदर विकेट है इस प्लेयर का। उसके बाद अगर हम बात करें तो इनके पास आपको जसदीप सिंह देखने को मिलेंगे, लास्ट के एक मैच में शायद दो विकेट निकाले थे इस प्लेयर ने। उसके बाद अली खान देखने को मिले थे। यानी आप यहाँ पे दो तीन बॉलर यूएसए के लेकर टीम बना सकते हो। बाकी रिस्की मैच है, सोच समझ के इन्वेस्ट कीजिएगा। और कोई अपडेट आएगी वो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। तो दोस्तों ये थी मेरी तरफ से जिम्बाब्वे और यूएसए के बीच होने वाले I C C world cup qualifier match की ड्रीम इलेवन प्रेडिक्शन। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।